हेलो गाइस, मैं हूं कोमल और Recipes Of Komal में आपका स्वागत है। मैं आज बनाने जा रही हूं kele ke phool ki sabji, बहुत ही हेल्दी। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें मेरे तरीके से, इसमें बिल्कुल कड़वाहट नहीं रहेगी और बहुत ही अलग तरीके से मैं आपको आज बताऊंगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें और इसी तरीके की वीडियो मैं लेके आती रहूं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। और इस तरह की वीडियो के लिए सब्सक्राइब करना एक तो बनता ही है। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। ये देखिए, मैंने एक केले का फूल ले लिया है। मैंने इसको फ्रिज में रखा था इसीलिए ये थोड़ा वाइट वाइट दिख रहा है। ये देखिए, इसी तरीके से हमें केले का फूल निकाल लेना है। बस इसी प्रोसेस से आपको सारे केले के फूल निकाल लेने हैं। देखिए, इसे हम लोग खोलते जाएंगे और इसी तरीके से इसके अंदर का फूल निकालते जाएंगे। देखिए, मैं लास्ट तक आपको दिखा देती हूँ कि कैसे निकालना है और इसकी कड़वाहट कैसे हटेगी, वो भी मैं आपको बता दूंगी। ये देखिए, बस इसी तरीके से सारे फूल निकाल लेने हैं हमें। देखिए, मैं निकाल रही हूँ। बस इसी तरीके से आप सारे फूल निकाल लें। बहुत से लोग होते हैं जो ये वाइट वाला पार्ट इस्तेमाल करते हैं। मैं सजेस्ट करूँगी कि आप ये वाइट वाला पार्ट इस्तेमाल ना करें। ये देख सकते हैं, मैं इसका वाइट वाला पार्ट इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, बस इसके फूल का ही इस्तेमाल करूँगी। इससे कड़वाहट बिल्कुल नहीं आता है। तो आप भी एक बार मेरे तरीके से बना कर देखिए, बिल्कुल कड़वाहट नहीं होगी। ये देखिए, ये जो छोटा हिस्सा है इसे हमें अभी अलग कर लेना है। मैं आपको बड़े वाले हिस्से को पहले उसको दिखाऊंगी कि कैसे उसके अंदर का हमें पार्ट निकाल लेना है। उंगलियों की मदद से देखिए, हमें इसके अंदर का ये लंबा वाला माचिस के आकार का दिख रहा होगा, उसे निकाल लेना है और ये नीचे में पंखुड़ी जैसी दिख रही होगी, उसे निकाल लेना है। इससे कड़वाहट होती है, इसीलिए इसको अच्छे से निकाल लें। देखिए, वो आपको दिख जाएगी, आप देख सकते हैं। इसी तरीके से हमें ये पंखुड़ी और वो लंबा वाला पार्ट निकाल लेना है। डंठल जैसी दिखती है। ये देखिए, मैंने सारे फूल में से निकाल लिया है। और देखिए, मैं आपको बताती हूँ कि इसको कैसे इसका कड़वाहट हटाना है। आप इसको तीन से चार बार अच्छे से नॉर्मल पानी से धो लें। देखिए, मैं इसको तीन बार अच्छे से धो लूँगी। इसको अच्छे से हाथ से आपको धो लेना है, जैसे हम जैसे हम आलू को अच्छे से धोते हैं ना, उसी तरीके से धो लेना है। देखिए, मैं आपको बता दे रही हूँ कि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा बार धोएं। मैं तीन बार धोई हूँ और गर्म पानी से भी इसको आप तीन से चार बार धोएं। ये देखिए, हमारा पानी ज़्यादा गर्म हो चुका है, आप थोड़ा कम ही गर्म लें जिससे आप इसको हाथ से अच्छे से धो सकें। मेरी पानी ज़्यादा गर्म हो गई थी, इसलिए मैं इसको चम्मच की मदद से अच्छे से धो लूँगी और इसको अच्छे से मैश करके ही धोना है। ये देखिए, मैं चम्मच से अच्छे से इसको मैश कर रही हूँ। इसी तरीके से धोने से इसका कड़वाहट बिल्कुल निकल जाता है और बिल्कुल कड़वाहट नहीं आता है सब्जी में। तो एक बार आप ज़रूर इसी तरीके से धोएं और गर्म पानी से भी आप इसको तीन बार ज़रूर धोएं।
जितने अच्छे से आप इसको धोएंगे सब्जी बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होगी। ये देखिए मैं आपको इसका पानी दिखा दे रही हूँ, देखिए कितना गंदा हो चुका है। तो इसी तरीके से आप तीन बार गर्म पानी से धो लें, मैं दो बार अभी धोई हूँ। ये देखिए मैंने तीसरे बार भी धो लिया है। अब हम जार ले लेंगे और उसमें डाल देंगे अदरक का टुकड़ा चार और आठ से दस मैं लहसुन ले रही हूँ। एक बड़े साइज़ के मैं प्याज को अच्छे से कट करके ले ली हूँ और एक चम्मच मैं लूँगी जीरा साबुत और साबुत काली मिर्च और एक चम्मच हम लोग लेंगे धनिया। ये देख सकते हैं, मैं आपको दिखा दे रही हूँ, ये देखिए। और इसमें थोड़ी सी अब हम लोग पानी ऐड कर लेंगे। देखिए मैं पानी डालकर ही मसाले को पीस लूँगी। ये देखिए अब मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए मसाला हमारा रेडी हो चुका है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ नेक्स्ट प्रोसेस। ये देखिए हम लोग चार बड़े चम्मच ऑयल ले लेंगे। मैं रिफाइन ऑयल ले रही हूँ और उसमें स्लाइस करके मैं एक मीडियम साइज़ के प्याज को अच्छे से भून लूँगी इसी तरीके से। और इसमें अब हम लोग डाल देंगे केले का फूल। आप देख सकते हैं केले का फूल ये हल्का सा ब्लैक और हल्का सा ब्राउन हो चुका है। इसको अच्छे से धोने से इसका कलर इस, इसी तरीके का आ जाएगा। तो देखिए मैं इसको अच्छे से भून ली हूँ और इसमें अब हम लोग डाल देंगे अपने मसाले। ये देखिए, और इसको अच्छे से मिला लेंगे। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। और थोड़ी सी मैं डाल दी हूँ इसमें पानी और इसको अच्छे से मसाले को हम लोग भून लेंगे इसी तरीके से। और इसमें अब हम लोग डाल देंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैं डाल रही हूँ नमक स्वाद अनुसार और एक चम्मच मैं डालूँगी लाल मिर्च और इसको भी अच्छे से मिला लेना है। और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो एक सब्सक्राइब तो ज़रूर कर दे ताकि मैं इसी तरीके की वीडियो लेके आती रहूँ। और इसको बीच-बीच में ढककर ही पकाएं जिससे केले का फूल अच्छे से पक जाए। देखिए मैंने केले के फूल को काट कर नहीं बनाया है, मैं इसी तरीके से उसको बना रही हूँ। आप चाहे तो इसको अच्छे से काट भी सकते हैं। अब मैं आधा चम्मच मीट मसाला डाल दी हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और इसको बीच-बीच में आप ढककर पकाएं। ये देखिए आप चाहें तो केले को फूल को बीच से काट के बना सकते हैं, पर मैं सजेस्ट करूँगी आप इसी तरीके से बनाएं, बहुत ही अच्छा लगता है। वैसे तो वो हलवा जैसा पूरा बन के रेडी हो जाता है, इसीलिए मैं इसको इसी तरीके से बनाना पसंद करती हूँ। देखिए हमारा मसाला अच्छे से भून चुका है। अब इसमें मैं पानी डाल दे रही हूँ। मैं आधा गिलास पानी डाल रही हूँ छोटे से गिलास से। और इसको बीच-बीच में आप ढककर ही पकाएं। ढककर पकाने से ये बहुत अच्छे से पक जाती है। तो इसे बीच-बीच में ढककर ही पकाएं जिससे ये अच्छे से पक जाए। देखिए हमारा सब्जी रेडी हो चुका है, मैं आपको दिखा देती हूँ। अब इसमें हम लोग डाल देंगे गरम मसाला। गरम मसाला लास्ट में ही ऐड करें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। ये देखिए बस बस ये रेडी हो चुकी है। अब इसे हमें निकाल लेना है प्लेट में। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने प्लेट में निकाल लिया। आप इसे रोटी चावल किसी के साथ खाएं, बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही टेस्टी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट।